Hi viewers, welcome back to my channel. Friends, ये देखिए आज हम सीखेंगे ये बहुत ही सुंदर सा चोटी वाला knitting पैटर्न। इस डिज़ाइन को आप किसी भी प्रोजेक्ट में डाल सकते हैं। लेडीज़ cardigan में, gents half sweater, full sweater में, बच्चों के sweater में, कैप में, मफलर में डाल सकते हैं। तो देखिए फ्रंट साइड से ये इस तरह से दिखता है और बैक साइड से ये इस तरह से दिखता है। तो इस design को बनाने के लिए जो स्टिचेस चाहिए होंगे वो फाइव के मल्टीपल से होंगे, प्लस सिक्स फंदे एक्स्ट्रा होंगे। और ये जो design है टोटल फोर रॉ का design है।
And friends, if you want to learn this pattern in English language, then please subscribe my another English channel and link is in description box. Please go on and click on the channel and don't forget to like, share and subscribe my another channel for more videos. So let's start.
ये देखिए मैंने यहाँ पर ट्वेंटी वन फंदे लिए हैं, फिफ्टीन फंदे फाइव के मल्टीपल से लिए हैं, प्लस फोर फंदे एक्स्ट्रा लिए हैं साइड में design को इक्वल करने के लिए, और टू फंदे स्टिच के होंगे और बेस देने के लिए टू रॉ उल्टे उल्टे फंदों के साथ बुनकर निकाली है। तो चलिए बनाते हैं। ये इसकी फर्स्ट रॉ है और राइट साइड है और ये इसकी फाउंडेशन रॉ है। ये देखिए ये आपने सिर्फ एक ही बार बनानी है जब इसे स्टार्ट करेंगे। एस टी स्लिप करेंगे, first row right side, S T slip करेंगे, धागा आगे करेंगे, फोर फंदे उल्टे, वन टू थ्री फोर, धागा पीछे करेंगे, एक फंदा सीधा बुनेंगे दो बार। ये देखिए इसे जाली डालकर, ये देखिए हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया। इसमें हमने दो फंदे उल्टे बनाए, वन टू, एक फंदा सीधा बुना और दो बार जाली डाली है। ये देखिए ये हमारा फाइव फंदों का पैटर्न है, वन टू थ्री फोर फाइव। फिर से इस पैटर्न को रिपीट करेंगे, धागा आगे करेंगे, फोर फंदे उल्टे, वन टू थ्री फोर, धागा पीछे, एक फंदा सीधा बुनेंगे, दो बार धागा लपेटेंगे, फिर से धागा आगे करेंगे, फोर फंदे उल्टे, वन टू थ्री फोर, धागा पीछे करेंगे और दो बार धागा रैप करेंगे, वन टू, एक फंदा सीधा बुनेंगे। लास्ट में फाइव फंदे हैं, धागा आगे, फोर फंदे उल्टे, one two three four, stitch उल्टा बना लेंगे। फर्स्ट फाउंडेशन रॉ कंप्लीट हो गई है। अब देखिए ये हमारी रॉन्ग साइड है, इस रॉ से हमारा मेन पैटर्न स्टार्ट होगा। फर्स्ट रॉ रॉन्ग साइड, तो देखिए कैसे करेंगे। First row wrong side, S stitch slip करेंगे, रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे, धागा आगे करेंगे, फोर फंदे उल्टे, वन टू थ्री फोर। एक फंदा उल्टा बनाएँगे, दो बार धागा रैप करेंगे, वन टू। ये देखिए हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया। इसमें हमने फोर फंदे उल्टे बनाए, टू फोर और एक फंदा उल्टा बुना, दो बार धागा रैप किया। फिर से इस पैटर्न को रिपीट करेंगे, फोर फंदे उल्टे बना लेंगे, वन टू थ्री फोर, एक फंदा उल्टा बनाएंगे, दो बार धागा रैप करेंगे, वन टू। फिर से फोर फंदे उल्टे, वन टू थ्री फोर, एक फंदा उल्टा बनाएंगे, दो बार धागा रैप करेंगे, वन टू। लास्ट में फाइव फंदे हैं, उल्टे बना लेंगे, one two three four, stitch भी उल्टा ही बना लेंगे। फर्स्ट रॉन्ग साइड कंप्लीट हो गई है, सेकंड रो है और राइट साइड है, एज इट स्लिप करेंगे, रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे, धागा आगे करेंगे, फोर फंदे उल्टे, वन टू थ्री, धागा फोर, धागा पीछे करेंगे, एक फंदा सीधा बनाएंगे, दो बार धागा रैप करेंगे, वन टू। ये देखिए हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया। इसमें हमने फोर फंदे उल्टे बनाए, टू फोर, एक फंदा सीधा बना, दो बार धागा रैप किया। फिर से इस पैटर्न को रिपीट करेंगे, धागा आगे करेंगे, फोर फंदे उल्टे, वन टू थ्री फोर, धागा पीछे, एक फंदा सीधा, दो बार धागा रैप करेंगे, वन टू। फिर से फोर फंदे उल्टे, वन टू थ्री फोर, एक फंदा सीधा, दो बार धागा रैप करेंगे, वन टू। लास्ट में फाइव फंदे हैं, फोर फंदे उल्टे, one two three four, stitch उल्टा बना लेंगे। सेकंड रो कंप्लीट हो गई है, थर्ड रो है और रॉन्ग साइड है। फिर से इसे सेम रो फर्स्ट की तरह ही बुनेंगे, एज स्टिच स्लिप करेंगे, रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे, धागा आगे करेंगे, फोर फंदे उल्टे, वन टू थ्री फोर, एक फंदा उल्टा बनाएंगे, दो बार धागा रैप करेंगे, वन टू। ये देखिए हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया। इसमें हमने फोर फंदे उल्टे बनाए, टू फोर, फिर दो बार धागा रैप किया, एक फंदा उल्टा बनाया। फिर से पैटर्न रिपीट करेंगे, फोर फंदे उल्टे, वन टू थ्री फोर, एक फंदा उल्टा बनाएंगे, दो बार धागा रैप करेंगे, वन टू। फिर से फोर फंदे उल्टे, वन टू थ्री फोर, एक फंदा उल्टा, दो बार धागा रैप करेंगे, वन टू। लास्ट में फाइव फंदे हैं, फोर फंदे उल्टे, वन टू three four, S stitch भी उल्टा ही बना लेंगे। थर्ड रॉ कंप्लीट हो गई है, फोर्थ रॉ है और राइट साइड है। अब देखिए एस स्टिच स्लिप करेंगे, रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे। फोर फंदे उल्टे, वन टू थ्री फोर, धागा पीछे करेंगे। अब फोर फंदे ड्रॉप करेंगे। ये देखिए फोर टाइम ड्रॉप करेंगे इसको हम, वन टू थ्री फोर। हम ये नीचे वाला फंदा उठाएंगे और इन फोर फंदों के ऊपर से स्लिप ओवर करेंगे। ये देखिए ये फोर फंदे हैं। अब इसको हम दो बार धागा रैप करके सीधा बुनेंगे फोर फंदों को। तो देखिए फोर फंदे दो बार धागा रैप करेंगे, वन टू स्लिप करेंगे। ये देखिए हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया। इसमें हमने फोर फंदे सीधे बुने और फोर फंदे ड्रॉप करके फिर इसको दो बार हमने धागा रैप करके बनाया है। फिर से इस पैटर्न को रिपीट करेंगे, धागा आगे करेंगे, फोर फंदे उल्टे, वन टू थ्री फोर, धागा पीछे करेंगे, एक सीधा फंदा ड्रॉप करेंगे, फोर टाइम ड्रॉप करेंगे इसको हम, धागा पीछे रखेंगे। ये देखिए वन टू थ्री फोर, नीचे का ये वाला फंदा उठाएंगे और इन फोर फंदों के ऊपर से स्लिप ओवर करेंगे। हम इन फोर फंदों को दो बार धागा रैप करके सीधा बुनेंगे, वन टू, फिर से धागा आगे करेंगे, फोर फंदे उल्टे, वन टू थ्री फोर, धागा पीछे सीधा फंदा, फोर टाइम स्लिप करेंगे, ड्रॉप करेंगे इसको, वन टू थ्री फोर, इस फंदे के फोर फंदों के ऊपर से इस फंदे को ड्रॉप कर देंगे, स्लिप ओवर करेंगे इसको, फिर इस फंदे को दो बार धागा रैप करके सीधा बनाएंगे, वन टू, लास्ट में फाइव फंदे हैं, उल्टे बना लेंगे, वन टू थ्री फोर फाइव। ये देखिए हमारा फोर्थ रॉ कंप्लीट हो गई है और हमारा पैटर्न भी कंप्लीट हो गया है। फिर से हम इसे फर्स्ट रॉ से स्टार्ट करेंगे। तो देखिए कैसे करेंगे। फर्स्ट रॉ रॉन्ग साइड, एज स्टिच स्लिप करेंगे, फोर फंदे उल्टे बना लेंगे। वन टू थ्री फोर, एक उल्टा फंदा दो बार धागा रैप करेंगे, वन टू। ये देखिए हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया। फिर से इसे रिपीट करेंगे, फोर फंदे उल्टे, वन टू थ्री फोर, एक उल्टा फंदा दो बार धागा रैप करेंगे, वन टू। फिर से फोर फंदे उल्टे, वन टू थ्री फोर, एक उल्टा फंदा दो बार धागा रैप करेंगे, वन टू। लास्ट में फाइव फंदे उल्टे बना लेंगे, one two three four five. Second row right side as stitch slip करेंगे, रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे, धागा आगे, फोर फंदे उल्टे, वन टू थ्री फोर, एक फंदा सीधा बुनेंगे, दो बार धागा रैप करेंगे, वन टू। ये देखिए हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया। फिर से रिपीट करेंगे, फोर फंदे उल्टे, वन टू थ्री फोर, एक फंदा सीधा दो बार धागा रैप करेंगे, वन टू। फिर से फोर फंदे उल्टे, वन टू थ्री फोर, एक फंदा सीधा दो बार धागा रैप करेंगे, वन टू। लास्ट में फाइव फंदे उल्टे बना लेंगे, one two three four five. Third row wrong side, S T slip करेंगे, सेम रो फर्स्ट की तरह बुनेंगे, फोर फंदे उल्टे, वन टू थ्री फोर, एक फंदा उल्टा दो बार धागा रैप करेंगे, वन टू। ये देखिए हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया। फिर से फोर फंदे उल्टे, वन टू थ्री फोर, एक फंदा उल्टा दो बार धागा रैप करेंगे, वन टू। फोर फंदे उल्टे, वन टू थ्री फोर, एक फंदा उल्टा दो बार धागा रैप करेंगे, वन टू। लास्ट में फाइव फंदे उल्टे, one two three four five. Fourth row right side, as stitch slip करेंगे, रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे, धागा आगे, फोर फंदे उल्टे, वन टू थ्री फोर, धागा पीछे सीधा फंदा ड्रॉप करेंगे, फोर टाइम ड्रॉप करेंगे इसको हम, वन टू थ्री फोर। अब देखिए ये फोर फंदे नीडल पर लेंगे और ऊपर के फोर फंदे लेंगे और इसके ऊपर से ड्रॉप कर देंगे इस तरह से। अब फोर फंदों को सीधा बुनेंगे दो बार धागा रैप करके।
ये देखिए वन टू, ये देखिए हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया है। फिर से इसे रिपीट करेंगे, धागा आगे करेंगे, फोर फंदे उल्टे, वन टू थ्री फोर, सीधा फंदा फोर टाइम ड्रॉप करेंगे, वन टू थ्री फोर। अब फोर फंदों के ऊपर से फोर फंदे ड्रॉप करेंगे। अब फोर फंदों को दो बार रैप करके सीधा बुनेंगे, वन टू। फिर से धागा आगे, फोर फंदे उल्टे, वन टू थ्री फोर, सीधा फंदा ड्रॉप करेंगे, फोर टाइम ड्रॉप करेंगे, one two three four, four फंदों के ऊपर से फोर फंदे ड्रॉप कर देंगे। अब दो बार धागा रैप करेंगे, वन टू और सीधा बुन लेंगे। लास्ट के फाइव फंदे उल्टे बना लेंगे, वन टू थ्री फोर फाइव। ये देखिए फिर से हमारा पैटर्न फर्स्ट रो से स्टार्ट हो गया है। ऐसे ही बार बार हम इसकी वन टू फोर और रिपीट करते जाएंगे और ये पैटर्न बनकर ये देखिए इस तरह से दिखने लगेगा। इसे आप किसी भी प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं। तो फ्रेंड आप भी इसे बनाइए और अपने एक्सपीरियंस हमारे साथ शेयर कीजिए। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा तो मेरे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना मत भूलें। तो मिलते हैं ऐसी ही और नई नई वीडियो के साथ। Till then bye bye friend.